नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपको ले चलेंगे दुनिया के उन दस सबसे भूतिया पुलों की एक रहस्यमय यात्रा पर, जिनके बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये पुल ना केवल अपने अद्भुत निर्मान के लिए प्रसिद्ध है, बलकि उनके पीछे चुपी हुई भूतिया, कहानिया और रहस्यमय घटनाएं भी इसे और भी डरावना बना देती हैं। इन में से कुछ में सैक्स कवर्ड ब्रिज की बात करें, तो इस पुल पर कई साल पहले हुई आर्मियों की लड़ाई के बाद जितने भी लोग मारे गए थे, उनकी आत्माओं की लड़ाई की आवाज आज भी कई लोगों ने सुनने का दावा किया है। और दूसरा, ओल्ड आल्टन ब्रिज, जहां एक समय ट्रेन गुजरता था, लेकिन अब इस पुल के भूतियां होने के बाद, यहां बहुत से लोगों ने आत्माओं को देखने का दावा किया है। और तीसरा, रिच्मन ब्रिज, इस पुल पर एक महिला की आत्मा के कारण भूतियां घटनाओं का सिलसिला शुरू हुआ कि इसके आस पास की जगहें और स्कूल तक भूतियां हो गए हैं। दोस्तों, यह तो सिर्फ इन 10 में से 3 पुलों के बारे में छोटा सा विवरंड था। हमारे पास यहां पर और भी 10 ऐसे भूतियां पुल हैं जिनके बारे में जानकर आप लोगों का होश उड़ जाएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें जो कि आपके लिए फ्री होता है और उससे हमें बहुत मदद मिलती है। तो चलिए, वीडियो को करते हैं स्टार्ट नमबर एक, Old Alton Bridge, टेकसस, टेकसास के डलास काउंटी में स्थित Old Alton Bridge, जिसे स्थानिये लोग Bloodsuckers Bridge के नाम से भी जानते हैं। एक ऐसा स्थान है जो अपने रहस्यमय और भूतिया स्वरूप के लिए प्रसिद्ध है। 1884 में बना यह पुल आज भी अपनी अद्भुत और डरावनी कहानियों के लिए जाना जाता है। अगर आप भी रहस्यों और भूतिया कहानियों के शौकीन हैं तो इस पुल की कहानी सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। ओल्ड आल्टन ब्रिज की भूतिया पहचान की कहानी एक डरावनी किमवदंती से जुड़ी है। अब्बे भी देखे हैं जो आत्मा की आक्रामक्ता को दर्शाते हैं। कई लोग जिन्होंने इस पुल पर रात बिताने की कोशिश की है। उन्होंने कैमरे में अजीब आकरतियाओं कैप्चर की है। यहाँ पर असामान ने रोशनी और धुंदली चायाएं भी देखी गई पुल के चारों और की रात की खामोशी और अंधेरे में छिपी हुई आत्मा की उपस्थिती इस जगह को और भी रहस्यमय बना देती है। यदि आप भूतिया कहानियों और रहस्यों के शौकीन हैं तो Old Alton Bridge आपकी यात्रा के लिए एक आदर्श स्थल हो सकता है। मिशिगन के दक्षन पश्चिमी कोने में स्थित हेल्स ब्रिज एक ऐसा स्थान है जिसे रहस्यमय और भूतियां घटनाओं के लिए जाना जाता है। पहली नजर में एक साधारन सा पुल लेकिन इसके अंधेरे इतिहास और खौफनाग घटनाओं ने इसे एक रहस्यमय स्थल बना दिया है। हेल्स ब्रिज की भूतियां माननिता की कहानी एक दर्दनाग घटना से जुड़ी है। स्थानी ये लोगों के अनुसार एक युवक और उसकी प्रेमिका ने इस पुल पर अंतिम बार मुलाकात की थी और उनकी मौत के बाद से ही यह स्थान भूतियां मान लिया गया है। कहा जाता है कि उनके शव पुल के नीचे पाए गए थे और उनकी आत्माएं अब इस स्थान पर भटकती हैं। लोग यहां पर अजीब आवाजें सुनने और अचानक ठंडी हवाओं का अनुभव करने का दावा करते हैं। इस स्थान पर अंधेरे में एक खौफनाक आत्मा की उपस्थिती भी महसूस की गई है। हेल्स ब्रिज पर रात बिताने वाले कई लोगों ने अजीब घटनाओं का सामना किया है। कैमरे में कैपचर की गई रहस्यमय आकरतियां, अजीब रोशनी और धुंधली चायाएं इस पुल की भूतिया पहचान को और भी मजबूत बनाती है। कुछ ने यहाँ पर खून के धबे और अजीबो गरीब घटनाओं का अनुभव किया है, जो इस पुल को एक भूतिया स्थल बनाते हैं। इन घटनाओं के कारण हेल्स ब्रिज आज भी रहस्यमय अनुभव की तलाश करने वालों के लिए एक प्रमुख आकरशन स्थल है। बढ़कने तेज कर देंगी और आपको एक अद्वितिय अनुभव प्रदान करेंगी। सैन अन्टोनियो के बाहरी इलाके में स्थित डॉंकी लेडी ब्रिज एक ऐसा स्थान है जिसकी कहानिया सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। यह पुल एक साधारन पुल से कहीं अधिक है। इसके पीछे एक रहस सिमय और खौफनाक इतिहास छिपा हुआ है। अगर आप भूतिया कहानियों के शौकीन हैं तो इस पुल की भूतिया कहानी आपको पूरी तरह से अच्चंभित कर देगी। कहानी के अनुसार डॉंकी लेडी ब्रिज के पास एक महिला की आत्मा भटकती है जिसे स्थानियों लोग डॉंकी लेडी कहते हैं। किमवदंतियों के अनुसार यह महिला एक दर्दनाक दुरघटना का शिकार हुई थी और उसकी मौत के बाद उसकी आत्मा इस पुल पर फंसी हुई है। लोग कहते हैं कि उसकी विकृत आत्मा अक्सर पुल के आसपास ममता की प्रतीक्षा करती रहती है और रात के समय यहां पर अजीब घटनाएं घटित होती है। कहानियां बताती हैं कि उसकी दर्दनाक मौत के कारण उसकी आत्मा अब इस जगह पर हमेशा के लिए कैद हो गई है। टॉंकी लेडी ब्रिज पर रात बिताने वाले लोग अक्सर अजीब अनुभवों की बात करते हैं। कुछ ने यहां पर अजीब आवाजें सुनी हैं जैसे की रोने की आवाजें या किसी के चलने की आहट। कैमरे में कैप्चर की गई धुंदली चायाएं और रहस्यमय आकरतियां इस पुल की भूतिया पहचान को और भी बल देती हैं। कई लोग बताते हैं कि उन्होंने पुल पर अचानक ठंडी हवाओं और विचित्र रोश्नी का अनुभव किया है जो इस स्थान को और भी रहस्यमय बना देती है। आज भी डॉंकी लेडी ब्रिज एक प्रमुख स्थान है जहां भूतिया अनुभव की खोज में लोग जमा होते हैं। यह पुल अपनी अजीबो गरीब कहानियों और रहस्यमय घटनाओं के लिए प्रसिद्ध है। रात की खामोशी और अंधेरे में छिपी आत्मा की उपस्थिती इस पुल को एक आदर्श भूतियां स्थल बनाती है। चेशायर के खूबसूरत गाव पेकरफोर्टन में एक पुल है जिसे स्थानिय लोग भूतियां पुल के नाम से जानते हैं। यह पुल पेकरफोर्टन कैसल के पास इस्थित है। एक ऐसा किला जो मध्यकालीन इतिहास की गहराईयों में छिपा हुआ है। लेकिन इस पुल का वास्तविक रहस्य इसके प्राचीन पत्थरों में ही समा गया है। क्या आपने कभी सुना है कि एक पुल रात के अंधेरे में अपने आप में जी उठता है। अगर नहीं तो पेकरफोर्टन का यह पुल आपकी कल्पना को हकीकत बना सकता है। यहां की रातें खास हैं। कहते हैं जब चांद की रोशनी पुल की कंक्रीट पर गिरती है तो अचानक ठंडी हवा का जोंका महसूस होता है। चश्मदीदों के अनुसार उन्होंने यहां अजीब आवाजें सुनी हैं। जैसे किसी का रोना या चुपके से चलने की आवाजें। लेकिन सबसे अजीब बात यह है कि कई लोगों ने पुल पर एक धुंदली आकरती देखी है। एक युवती जो जलते हुए कपड़े में लिपटी हुई है और अपने खोय हुए प्रेमी की तलाश करती प्रतीत होती है। कहानी है कि इस पुल पर एक दुखध प्रेम कथा सजी हुई है। यह प्रेमी का अपनी प्रेमी के साथ इस पुल पर अक्सर आती थी। लेकिन एक रात अंधेरे में उसे एक भयानक दुरगटना का सामना करना पड़ा। उसकी आत्मा अभी इसी पुल पर भटकती है जहां उसने अपनी आखिरी सांसें ली थी। लोग मानते हैं कि उसकी आत्मा अभी पुल पर जूलती है और उसके रोने की आवाजें रात की खामोशी को तोड़ती हैं। क्या आप भी इस भूतिया पुल पर एक रात बिताने की हिम्मत रखते हैं। यह जगह उन लोगों के लिए है जो रहस्यों और अद्रिश्य ताकतों में विश्वास रखते हैं। अगर आप इस पुल पर कभी जाएं तो ध्यान रखें। पुल की कंक्रीट पर हर कदम आपको एक नई रहस्यमय कहानी सुनाएगा। और हो सकता है कि आप भी उस असाधारन आकरती को देख सकें। जो अपनी दुख भरी कहानी को हर रात पुल पर बुनती है। साउथ कैरोलाइना के खुबसूरत परिद्रिश्य में एक अनोखा पुल खड़ा है। यह पुल जो 1820 के दशक में निर्मित हुआ था अपने शानदार आर्किटेक्चर और गहरी एतिहासिक प्रिष्ट भूमी के लिए जाना जाता है। लेकिन यह सिर्फ एक पुराना पुल नहीं है। इसके साथ जुड़ी कई रहस्यमय कहानियां और भूतियां गतिविधियां भी हैं जो इसे एक रहस्यमय स्थान बनाती हैं। जब आप इस पुल पर कदम रखते हैं तो आपको समय की धारा में बहने का एहसास होगा। जैसे आप अतीत की गहराईयों में प्रवेश कर गए हों। पॉइंसेट ब्रिज की रातें बेहद अजीब होती हैं। स्थानिय लोगों और यात्रियों का कहना है कि यहां अक्सर अजीब आवाजें सुनने को मिलती हैं। जैसे किसी के चलने की आवाजें या अग्यात हल चल। लेकिन सबसे चौकाने वाली बात ये है कि कई लोग पुल पर एक अजीब सी चमकदार हल की आकरती देख चुके हैं। ये आकरतियां अक्सर पुल के मध्ध में अचानक प्रकट होती हैं। और जब लोग इन्हें देखना शुरू करते हैं तो ये धुंधला कर गायब हो जाती हैं। पॉइंसेट ब्रिज के भूतियां रूप के पीछे एक दिल दहला देने वाली कथा छुपी हुई है। कहते हैं कि एक समय एक महिला अपने बच्चे को इस पुल पर लेकर आई थी। उसकी गाड़ी का संतुलन बिगड़ गया और वह पुल से गिर गई। कहते हैं कि उस रात के बाद से उसकी आत्मा इस पुल पर भटकती है। और कई लोगों ने उसकी हताशा और शोक की आवाजें सुनी है। उसके बच्चे की आत्मा भी कहीं पुल के चारों और खोचती रहती है। जिससे इस स्थान पर एक सदा संतप्त वातावरन बन गया है। क्या आप भी इस पुल पर एक रात बिताने का साहस रखते हैं। पॉइंसेट ब्रिज उन लोगों के लिए है जो रहस्यों और भूतियां कहानियों में विश्वास रखते हैं। यदि आप इस पुल पर जाएंगे तो खुद को एक अजीब और डरावनी अनुभव के लिए तयार रखें। हो सकता है कि आप भी रात के अंधेरे में उन अंदेखी आत्माओं से रूबरू हो जाएं जो इस एतिहासिक पुल पर अपनी कहानियां साजा करती हैं। एक बार जब आप यहां आ जाएंगे तो आपकी रात की नींद और शांती दोनों ही संदिग्ध हो सकती हैं। ओहायो के बगीचों और खेतों के बीच स्थित एजिप्ट रोड ब्रिज एक पुराना और रहस्यमय स्थल है। यह पुल उन्नीसवियों शताबदी के अंत में बनाया गया था। यह पुल अपनी एतिहासिक महत्वता के अलावा भूतिया गतिविधियों के लिए भी जाना जाता है। इजिप्ट रोड ब्रिज की रातें विशेश रूप से अजीब होती हैं। स्थानिये लोगों और भ्रमणकारियों ने बताया है कि पुल के नीचे अंधेरे में अचानक ठंडी हवा का जोंका महसूस होता है। कई लोगों का कहना है कि उन्होंने पुल पर चलते समय अजीब सी सरसराहट और चलने की आवाजें सुनी है। सबसे चौकाने वाली बात ये है कि कुछ ने पुल के चारों और चमकदार लपटें देखी हैं जो अचानक प्रकट होती हैं और फिर गायब हो जाती है। इस पुल के भूतिया स्वरूप के पीछे एक दुखत कथा छुपी हुई है। कहा जाता है कि एक युवा दुलहन अपनी शादी के बाद अपने नए जीवन की शुरुआत करने के लिए इस पुल पर आई थी। लेकिन एक भयावह दुर घटना में उसकी मृत्यू हो गई। उसके बाद से उसकी आत्मा पुल के आसपास भटकने लगी। ये दुलहन की आत्मा अब भी पुल पर जाती है और कई लोग उसके हंसने और रोने की आवाजें सुनते हैं। इस घटना की गहराई और रहस्य ने पुल को एक भूतिया स्थल बना दिया है। इजिप्ट रोड ब्रिज उन लोगों के लिए है जो रहस्यों और अद्रिश्य ताकतों में विश्वास रखते हैं। अगर आप यहां आएं तो हो सकता है कि आप भी उन अद्रिश्य शक्तियों का सामना करें जो इस पुल के आसपास सजीव रहती हैं। इस पुल पर कदम रखते ही आप एक अनोखा और रहस्य में अनुभव पा सकते हैं। जो आपकी आत्मा को सिहरन दे सकता है और आपकी रात को चौकाने वाले रहस्यों से भर सकता है। कोल्विल कवर्ड ब्रिज, केंटकी के जैक्सन काउंटी में स्थितिक एतिहासिक पुल है। यह पुल 1856 में निर्मित हुआ था और इसकी लंबाई लगभग 105 फीट है। इसका निर्मान लकडी से किया गया है और यह एक पुरानी शैली का कवर्ड ब्रिज है जो आज भी अच्छी स्थिति में है। पोल्विल कवर्ड ब्रिज को भूतिया माना जाता है और इसके पीछे कई डरावनी कहानिया है। स्थानिय लोगों के अनुसार इस पुल के आसपास अजीबो गरीब घटनाएं होती है। यहां की सबसे प्रसिद कहानी एक युवा लड़की की है जिसे स्थानिय किमवदंतियों के अनुसार एक सदी पहले इस पुल पर मृत पाया गया था। कहा जाता है कि लड़की की आत्मा आज भी पुल के आसपास भटकती रहती है। कई लोगों का कहना है कि रात के समय पुल के ऊपर से गुजरते हुए उन्हें अजीब आवाजें सुनाई देती हैं। जैसे कि कि किसी के कदमों की आवाज या आ हैं। कुछ लोगों ने यहां अज्यात चायाएं भी देखी हैं जो रात के अंधेरे में और भी भयावह लगती हैं। एक और डरावनी घटना के अनुसार पुल पर खड़े होने पर अचानक हवा तेज हो जाती है और अजीब ठंडी हवाएं महसूस होती हैं। कोलविल, कवर्ड ब्रिज की भूतिया, मानिता की जड़ें, स्थानिय कहानियों और लोगों के अनुभवों में हैं। लेकिन इसका कोई ठोस वैग्यानिक प्रमार नहीं है। फिर भी, इस पुल का रहस्य और इसका भूतिया होने का दावा इसे एक रोमांचक और ढरावना स्थान बनाता है, जहां हर साल कई लोग इन रहस्यों को जानने के लिए आते हैं। कोल्विल कवर्ड ब्रिज, एक एतिहासिक और भूतिया स्थल के रूप में निश्चित रूप से रहस्य और रोमांच का केंद्र है। इस जगे की कहानी और घटनाएं इसे एक अद्वितिय और रहस्यमय स्थान बनाती हैं। नमबर आठ, सक्स कवर्ड ब्रिज, सक्स कवर्ड ब्रिज, जो अमेरिका के पेंसिलवेनिया राज्य के गेटीजबर्ग में स्थित है, एक एतिहासिक और रहस्यमय पुल है। ये पुल 1854 में बना था और अपनी गेहरी एतिहासिक प्रिष्ट भूमी के कारण प्रसिद्ध है। गेटीजबर्ग युद्ध के दौरान इस पुल के आसपास की जमीन पर भीशन लड़ाई लड़ी गई थी। सक्स कवर्ड ब्रिज को भूतियां घटनाओं के लिए जाना जाता है। स्थानिये लोगों का कहना है कि रात के समय इस पुल पर अजीब आवाजें और भयानक घटनाएं होती हैं। कई लोगों ने दावा किया है कि उन्होंने पुल पर युद्ध की गूंज सुनी है जैसे कि सैनिकों की चिलाहट और घोड़े की टापें। कई लोग इस पुल पर अजीब रंग की धुंध और तंतुहीन आत्माओं की उपस्थिती का अनुभव कर चुके हैं। पुल पर घुमने वाले परियटकों ने कभी कभी अजीब और डरावनी घटनाओं का सामना किया है। कुछ लोगों ने देखा है कि पुल के एक कोने पर अचानक से भारी ठंडक आ जाती है और हवा में अजीब से गंध पहल जाती है। कई लोगों ने रात के समय एक अजीब सी चाया देखी है जो पुल के उपर से गुजरती है और अचानक गायब हो जाती है। कुछ लोग तो यहां तक कहते हैं कि उन्हें अनदेखी हाथों से खीचे जाने का एहसास हुआ है। इस पुल की भूतिया कताएं इतनी प्रचलित हैं कि कई एतिहासिक शोधकरताओं और भूतिया विशेशज्यों ने भी इस स्थान की जाच की है। कुछ शोधकरताओं का मानना है कि इस पुल के नीचे दफन कई सैनिकों की आत्माएं आज भी अपने दर्दनाक मौतों का बदला ले रही हैं। स्थानिय किन्वदंतियों के अनुसार युद्ध के दौरान इस पुल पर बहुत से घायल सैनिकों को लाया गया था जो कभी पूरी तरहे से ठीक नहीं हो सके और उनकी आत्माएं आज भी वहां भटकती हैं। सक्स कवर्ड ब्रिज की भूतियां कहानियां और घटनाएं इसे एक डरावना और रहस्यमय स्थान बनाते हैं। इलिनॉइस के ब्रुक फील्ड में स्थित है और इसे 1910 में रेलवे पुल के रूप में बनाया गया था। इस पुल को मजबूत और टिकाउ बनाने के लिए विशेश वायुतंग निर्माण तकनीक का उपयोग किया गया। पुल की निर्माण प्रक्रिया के दौरान श्रमिकों ने कठोर और खतरनाक परिस्थितियों का सामना किया। निर्माण के दौरान एक प्रमुग घटना ने इस पुल को एक रहस्य में पहचान दी। जब पुल की एक मुख्य बीम के लॉट टेस्ट के दौरान एक विशाल क्रैक आ गया तब कई श्रमिकों की जान चली गई और कई गंभीर रूप से घायल हो गए। इस घटना ने इस पुल की किस्मत को बदल दिया और इसे एक भूतिया स्थल बना दिया। एरटाइट ब्रिज को स्थानिये लोग भूतिया घटनाओं का मुख्य स्थल मानते हैं। ये पुल रात के समय अजीब आवाजों और गतिविधियों के लिए जाना जाता है। स्थानिये निवासियों ने रिपोर्ट किया है कि उन्होंने पुल पर अजीब कदमों की आवाजें सुनी हैं। जबकि वहां कोई भी नहीं होता। इसके अलावा कई लोगों ने दावा किया है कि पुल पर अजीब गंध और ठंडक का अनुभव किया है। कुछ ने यहां रात के समय एक अंदेखी शक्ती का एहसास किया है जो उन्हें असहज और भैभीत कर देती है। पुल के अंधेरे और खाली क्षेतरों में घूमते समय कई परियटकों ने भूतियां घटनाओं का सामना किया है। कुछ ने बताया कि उन्होंने पुल के नीचे से गुजरते समय अचानक से हवा का तेज बहाव और अजीब सी ठंडक महसूस की। कई लोगों ने यहां अजीब सी चायाएं देखी हैं जो अचानक गायब हो जाती हैं। इसके अलावा कुछ लोगों ने इस पुल पर आत्माओं के हाथों को महसूस करने का दावा किया है जो उन्हें खींचने या छूने की कोशिश करते हैं। यह घटनाएं इस पुल को और भी डरावना और रहस्यमय बनाती हैं। एरटाइट ब्रिज की भूतियां घटनाएं और खौफनाक कहानियां इसके इतिहास के साथ जुड़ी हुई हैं। निर्मान के दौरान हुई दुर घटनाओं और श्रमिकों की मौतों ने इस पुल को एक रहस्यमय चवी दी। इसके अलावा पुल की मरम्मत और निरीक्षण के दौरान भी अजीब घटनाओं की रिपोर्ट की गई है। इन घटनाओं ने स्थानिय समुदाय में एक भूतिया मिथक को जन्म दिया है जो आज भी जीवित है। नमबर दस, रिच्मंड ब्रिज टस्मेनिया, रीच्मंड ब्रिज तस्मानिया में स्थित 1825 में निर्मित है और यह उस्ट्रेलिया का सबसे पुराना पत्थर का पुल है। इसकी एतिहासिक महत्वता के साथ साथ यह स्थान अपनी भूतिया कहानियों के लिए भी प्रसिद्ध है। पुल के निर्मान के समय के बाद से ही यहां अजीब घटनाएं और अजीब आवाजें सुनाई देने लगी थी, जो इसे एक भूतिया स्थल बना देती हैं। आम लोगों की मान्यता है कि रीचमंड ब्रिज पर कई भूतियां घटनाएं घटी हैं। कई स्थानिय निवासियों ने रिपोर्ट किया है कि वे अकसर रात के समय एक महिला की चीक सुनते हैं। इसके अतिरिक्त कुछ लोगों ने कहा है कि वे अंधेरे में अचानक ठंडक महसूस करते हैं और पुल पर चलने के दौरान अन देखी उपस्थिती का एहसास होता है। रीचमंड ब्रिज के निकट स्थित एक पुराने स्कूल की भी भूतियां कहानियों में भूमिका है। यह स्कूल जिसे अब बंद कर दिया गया है। वहां के पूर्व छात्रों न जाती हैं क्योंकि यहां पर कई रहस्यमय घटनाएं घट चुकी हैं। कई लोगों का मानना है कि पुल और पुराने स्कूल की भूतियां कहानियां, एतिहासिक घटनाओं, दुखद आत्माओं और असमाप्त अधूरी कहानियों से जुड़ी हुई हैं। यहां की छानबीन और लोगों के अनुभव इसे एक खौफनाक और रहस्यमय स्थान बना देते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो कृपया इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपका एक शेयर हमारे लिए बहुत माइने रखता है, क्योंकि ये हमें और भी शांदार वीडियो बनाने की प्रेणा देता है। आपके समर्थन से ही हम और भी बेहतरीन कंटेंट पेश कर सकते हैं। धन्यवाद और अगली बार फिर मिलते हैं।